नमस्कार, Bimmuskitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ काले चने का चना मदरा। चना मदरा हो चुका है तैयार। ये देखिए कितना बढ़िया, एकदम थिक ग्रेवी वाला और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है मसालों का, बहुत ही बढ़िया अरोमा आ रहा है। और ये तैयार है अब सर्व करने के लिए। ये चना मदरा हिमाचल की एक बहुत ही फेमस डिश है। ये लोअर हिमाचल में शादी, घर में कोई और फंक्शन हो, मुंडन, कोई बर्थडे, तो ये हर फंक्शन में बनाया जाता है। और लोअर हिमाचल में तो ये बहुत ही पसंद किया जाता है, बहुत ही फेमस डिश है। या शादी में जो धाम होती है तो उसमें तो ये स्पेशल बनता ही बनता है। चने मदरा हो चुका है तैयार और मैंने इसे कर लिया सर्व। हरी धनिया पत्ती से कर लिया है गार्निश। और तो चलिए अब आपको बताते हैं कि अब हम इसे करते हैं बनाना स्टार्ट। ये है मेरे पास काले चने। ये मैंने एक कटोरी चने लिए हैं और इन्हें ओवरनाइट भिगोया है 10 से 12 घंटों के लिए। 10 से 12 घंटे में चने बहुत अच्छे से भीग चुके हैं, बहुत अच्छे से फूल गए हैं। और अब ये मेरे पास कटोरी है, इस कटोरी के माप मैंने चने लिए हैं। आप चाहें कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं, लेकिन भिगोना इन्हें रात को ही है, ओवरनाइट कम से कम 10-12 घंटों के लिए। अब मैंने गैस पे रख लिया है कुकर, और कुकर में मैंने जिस कटोरी से चने का माप लिया है वो 2 कटोरी पानी ऐड कर लिया है पहले से। और एक कटोरी जो है हमारे पास चने जो भिगोए हैं उसके बीच जो पानी बचा है वो एक कटोरी है। और टोटल हमारे पास 3 कटोरी पानी। और मैंने इसे रख लिया है हाई फ्लेम पे, तो एक बॉयल आने तक हमें इसे हाई फ्लेम पे रखना है और उसके बाद हम इसे कर देंगे कुकर को सिम पे। तो अभी पानी गर्म हो रहा है, इसमें मैंने ऐड कर लिया है 1 चम्मच नमक। नमक डालने से चने अच्छे से उबलते हैं और नमक का टेस्ट चने के अंदर तक जाएगा। ये थोड़ी सी मैं हल्दी डाल रही हूँ, 1/4 टीस्पून। आप चाहें तो हल्दी स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि इसमें हल्दी का कोई कलर नहीं आता, इसका ब्लैकिश कलर होने वाला है। तो ये कुकर का ढक्कन हमने कर लिया है बंद, प्रेशर आ चुका है। और अब हमारे पास इसे पकते पकते हो गए हैं 30 से 40 मिनट। 30 से 40 मिनट के बाद हमारे चने उबल के तैयार हो चुके हैं। चने बहुत अच्छे पके हैं, एकदम सॉफ्ट हो गए हैं, बहुत ही बढ़िया गले हैं देखिए। तो हमें इसी तरह के चने चाहिए, सॉफ्ट एकदम। तो चलिए अब छौंक की तैयारी करते हैं। ये है मेरे पास एक मीडियम साइज़ का आलू, 2 साबुत लाल मिर्च, मैंने 2 से 3 चम्मच ये इमली है, मैंने पहले से उसे कटोरी में भिगो के रखा है, 2 से 3 चम्मच। ये है एक गुड़ का पीस, ये है 2 मोटी इलायची, इन्हें हम हल्का सा कूट लेंगे दरदरा सा। और आठ से दस काली मिर्ची के दाने, तीन से चार हरी इलायची, चार मैंने लिए हैं लौंग, दो दालचीनी के टुकड़े और दो लिए हैं तेज़पत्र। और ये है दो चम्मच बेसन और एक चम्मच अमचूर पाउडर। तो चलिए अब लगाते हैं छौंक। कढ़ाई को मैंने रख लिया है गरम करने। हम कढ़ाई गरम हो चुकी है। इसमें मैंने ऐड कर लिया है दो से तीन चम्मच मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल। जी हाँ, इसे हम बनाने वाले हैं सरसों के तेल में। अब हमें इसे सिम पर ही पकाना है। हमें इसे फुल, अगर आप आंच तेज़ करेंगे तो तेल जलने लग जाता है, तो इसलिए इसे सिम पे ही पकाएंगे। और जब तक हमारा तेल पक रहा है तब तक मैं आलू को काट के धो के तैयार कर लूँगी। अब हमारा तेल तकरीबन पक चुका है, इससे हल्का हल्का धुआं आना शुरू हो चुका है। देखिए मैं इसे चेक करने के लिए इसमें एक लौंग डाला है, तो हमारा तेल एकदम तैयार है। अगर तेल कच्चा होगा तो झाग देता है, तो इसलिए तेल को अच्छे से पकाएं। देखिए हमारे तेल में बिल्कुल भी झाग नहीं है। अब मैंने आलू को इसमें डाल लिया है। आलू को मैं करूँगी तेल में फ्राई। आलू ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, अगर आपको नहीं पसंद है तो आलू को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें आलू का टेस्ट अच्छा आता है। आप आलू को उबाल के भी ले सकते हैं, लेकिन इस तरह हम इसे तेल में फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक, तो आलू का जो टेस्ट है बहुत बढ़िया आता है और उससे हमारे चने का स्वाद और भी बढ़ जाता है। अब आलू हमारे हो चुके हैं गोल्डन ब्राउन। हमें इसे अच्छे से फ्राई करना है एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक। ये फ्राई हो चुके हैं अच्छे से, इनका बहुत बढ़िया कलर आ चुका है, एकदम गोल्डन ब्राउन। इस तरह का जो आलू होता है उसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है, जो गोल्डन ब्राउन फ्राई होते हैं। अब आलू को हम निकाल लेते हैं। तो आलू हो चुके हैं फ्राई। अब हम इन्हें निकाल लेंगे प्लेट में। ये मैंने प्लेट में इन्हें निकाल लिया है। अब जो बचा हुआ तेल है इसी में हम छौंक लगा लेंगे। ये आलू देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम, मैंने कढ़ाई को सिम पे रखा है, छौंक हमें सिम पे ही लगाना है। तो ये है एक चम्मच मोटी सौंफ हरी वाली, और देखिए कितने अच्छे से फूल रही है। इसे हमने गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है और सौंफ की बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। अब मैंने इसमें ऐड कर ली है दो साबुत मिर्च। साबुत मिर्च का मैंने छोटा सा कॉर्नर निकाल लिया है। अगर साबुत मिर्च को आप साबुत डालेंगे तो चटक जाती है, इसलिए छोटा सा एक टुकड़ा तोड़ लें। एक चम्मच मैंने ऐड कर लिया है इसमें साबुत जीरा, ये दालचीनी के टुकड़े दो छोटे छोटे से, ये दो तेज़ पत्ते ऐड कर लिए हैं। अब इन्हें हिलाते भी जाइए साथ साथ। और ये है चार लौंग।
और अब इसमें ये हरी इलायची और काली मिर्ची भी मैंने ऐड कर ली है और इसे बीच बीच में हम हिलाते भी जाएंगे। ये मोटी इलायची को थोड़ा दरदरा सा कूट लिया है तो वो भी इसमें मिला लिया। और मसाले हमारे बहुत अच्छे से भून चुके हैं और बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है मसालों की, बहुत ही बढ़िया अरोमा आ रहा है। ये है जो बेसन, अब बेसन को अभी हम इन मसालों के साथ ही भुनेंगे और हमें बेसन को करना है गोल्डन ब्राउन होने तक भुनना है। बेसन भुनना स्टार्ट हो चुका है, इसकी भी बहुत अच्छी भीनी भीनी खुशबू आनी शुरू हो चुकी है। बेसन की और मसालों की बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी, बेसन हमारा भुन चुका है, इसका बहुत बढ़िया कलर आ चुका है। इससे ज़्यादा इसे हम फ्राई नहीं करेंगे तो इसका टेस्ट चेंज हो जाएगा, तो टेस्ट कड़वा हो जाता है। अब मैं थोड़ी देर के लिए गैस की फ्लेम बंद कर ली है क्योंकि मेरी कढ़ाई जो है बहुत हैवी तले की है, ज़्यादा गर्म हो चुकी है। तो मैं इसे थोड़ा सा ठंडा करूँगी क्योंकि अगर ज़्यादा गर्म होगा तो हमारा बेसन जल जाएगा। जलने से सब्ज़ी का टेस्ट ख़राब हो जाता है, कड़वाहट आ जाएगी। तो ये मैंने डाल ली है तीन से चार हरी मिर्ची और एक अदरक का टुकड़ा ग्रेट करके। मिर्ची आप चाहें तो अगर आपको ज़्यादा चटपटा खाना है तो इस टाइम लाल मिर्ची का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। मैंने तीन चार हरी मिर्ची ऐड की है और दो लाल साबुत मिर्ची। तो अब हम गैस फिर से ऑन कर लेंगे और इन्हें अच्छे से भून लेंगे। अब हमारी मिर्ची और अदरक भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। ये है इमली, जो मैंने इमली को पानी में भिगोया था, अब उसका जो पल्प है वो हम इसमें डालेंगे और साथ साथ इसे हिलाते जाएंगे। इसमें इसका आपको अच्छे से हिलाना है ताकि इस बेसन में गुठलियाँ ना पड़े, तो एकदम गुठलियाँ पड़ जाती है। और इसे मैंने सिम पे रखा है और साथ साथ मैं इसे हिलाती जा रही हूँ। ये देखिए, बेसन डालने से हमारी जो ग्रेवी है एकदम थिक हो गई है और इसमें उबाल आ चुका है। ये है गुड़, गुड़ को भी मैंने पानी में भिगोया था। अब गुड़ वाला पानी ऐड कर लेते हैं क्योंकि गुड़ में हमारे कई बार कचरा होता है और कई बार मिट्टी या रेत भी आ जाता है, इसलिए इसे भिगो के ऐड करें। आप चाहें गुड़ की जगह खजूर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास खजूर अवेलेबल नहीं थे इसलिए मैंने गुड़ डाल रही हूँ। गुड़ भी डाला जाता है। आप चाहें तो चार पांच खजूर, ड्राई खजूर को पहले से बॉईल कर लें, उन्हें डाल लें, या वेट खजूर हैं तो उन्हें वैसे ही काट के डाल लें। अब मैंने इसमें ऐड कर लिया है धनिया एक चम्मच और आधा चम्मच मेथी दाना पाउडर और एक चम्मच मैंने ऐड कर लिया है देगी मिर्च पाउडर का। तो देखिए हमारा मसाले की जो ग्रेवी एकदम तैयार होगी और कितनी थिक होगी एकदम से, और इसकी बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है।
खड़े मसालों का तो बहुत अच्छा खुशबू आती है और साथ में जो बेसन भुना हुआ है उसका भी बहुत बढ़िया। अब हम इसमें डाल लेते हैं जो हमने आलू को फ्राई किया है। अब एक दो मिनट तक हम आलू को इसी तरह मसाले में भून लेंगे। गैस का फ्लेम मैंने सिम पे ही रखा है, तो हमें इसे सिम पर ही भूनना है और बीच बीच में इसे हिलाते जाइए। ये है ड्राई मैंगो पाउडर, आमचूर एक चम्मच आमचूर पाउडर। अब इसे भी मैंने ऐड कर लिया है और अब बीच बीच में हम इन्हें हिलाते जाएंगे। ये देखिए हमारी ग्रेवी बहुत थिक हो गई है और आलू की जो भुनाई है बहुत अच्छे से हो गई है। इस तरह भुनाई करने से आलू का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो अब हम चने चने निकाल के इसमें ऐड कर लेंगे और फिर से चने की एक दो मिनट तक भुनाई करेंगे। आलू और चने को एक साथ इसे भुनाई करेंगे। इस तरह बीच बीच में हिलाते जाइए। तो ये देखिए हमारी जितनी भी जो ग्रेवी बनी थी वो चने और आलू के साथ एकदम एब्जॉर्ब हो गई है, बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसे भुनाई करते हुए हमारे हो चुके हैं एक से दो मिनट हो चुके हैं। और अब हम इसमें डालेंगे जो चने का जो पानी था कुकर में उबला हुआ वो ऐड कर दिया। तो अभी मुझे थोड़ा थिक लग रहा है ये, क्योंकि जैसे ही इसमें उबाल आएगा तो हमारी ग्रेवी और थिक हो जाएगी। तो हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर लेंगे एक कटोरी के करीब, क्योंकि चने जब अभी हमें इसे पकाना है दो से तीन मिनट, तीन चार मिनट तक पकाना है, ताकि मसालों का जो टेस्ट है इसमें अच्छे से आ जाए। और इस तरह उबलने के बाद ये इसकी जो ग्रेवी है और गाढ़ी हो जाती है, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें। थोड़ा सा पानी मैंने एक कटोरी के करीब और ऐड कर लिया है और अब इसमें उबाल आ चुका है। अब हम इसे बीच-बीच में हिलाते जाएंगे और चेक कर लेंगे कि हमें ग्रेवी का अंदाज़ा ले लेंगे, क्योंकि ये चने वैसे गाढ़े गाढ़े ही बनते हैं। ये देखिए अब इसमें हम और ज़्यादा पानी नहीं ऐड करेंगे और इसे मैं अब कुकर में ट्रांसफ़र कर रही हूँ, क्योंकि कुकर में डालने से जो मसालों का, इसमें हम डाल लेते हैं नमक एक चम्मच, एक चम्मच हमने पहले ऐड किया था, तो थोड़ा सा और आप चाहें नमक को टेस्ट करके देख सकते हैं, कुछ कम ज़्यादा लगे तो आप फिर से ऐड कर सकते हैं। मैंने इसे ट्रांसफ़र कर लिया है कुकर में। अब मैं कुकर का ढक्कन बंद कर दूंगी, इसमें उबाल आ चुका है और ढक्कन लगा के हम इसे दो से तीन मिनट तक फिर से पका लेंगे, ताकि इसमें चने में मसाले का पूरा टेस्ट अच्छे से आ जाए। ये तीन से चार मिनट हो गए हैं, कुकर हो चुका है ठंडा। तो आप देखिए हमारे चने कितने बढ़िया एकदम गाढ़ी ग्रेवी के साथ तैयार हुए हैं और बहुत ही बढ़िया इनका जो टेस्ट आ रहा है, मसालों की जो खुशबू है बहुत ही अच्छी आ रही है।
तो अब आप इसे थोड़ा टेस्ट कर सकते हैं, नमक, मिर्ची या खट्टा या मीठा आपको कम लगे तो उस हिसाब से आप इसमें ऐड भी कर सकते हैं। अब आप इसे चावल, रोटी जिस तरह भी आप चाहें इसे खा सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो चने हो गए हैं तैयार, इसे हम कर लेते हैं बाउल में ट्रांसफ़र। देखिए कितने बढ़िया एकदम गाढ़ी गाढ़ी ग्रेवी बनी है इसकी। और अब हम इसे कर लेंगे हरी धनिया पत्ती के साथ गार्निश। और थोड़ा सा हम इसमें ऐड कर लेंगे गरम मसाला। ये हरी धनिया पत्ती से गार्निश कर लिया है। और अब हम डाल लेंगे इसमें आधा चम्मच के करीब गरम मसाला। देखिए देखने में कितने बढ़िया लग रहे हैं। तैयार है chana madra. तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को शेयर करें अपने फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ, और एंजॉय करें काले चने का मदरा।